दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपने भी KRN Heat Exchanger IPO में जो है अप्लाई किया है तो किस तरह से आप इसका जो है अलॉटमेंट स्टेटस जो है इजीली चेक कर सकते हो कि आपको जो है इस आईपीओ का अलॉटमेंट हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक देख के आप भी जो है इसका अलॉटमेंट स्टेटस जो है ईजिली चेक करें। तो दोस्तों, आईपीओ का जो है अलॉटमेंट स्टेटस चेक करने के लिए आपके पास चाहे फ़ोन हो या फिर लैपटॉप हो, इसमें जो भी ब्राउज़र आप यूज कर रहे हो सबसे पहले ब्राउज़र के सर्च बॉक्स को ओपन कर लेना और ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है बिग शेयर, यानी इस आईपीओ का जो अलॉटमेंट है वो बिग शेयर की वेबसाइट पर हो रहा है। तो जैसे ही आप इसको जो है सर्च करके टाइप करोगे, टाइप करते ही जो है इस तरह से पेज जो है खुल के शो हो जाएगा। अभी आप देख सकते हो इसमें सबसे पहला जो ऑप्शन दिया हुआ IPO Allotment Status, सबसे पहले वाले लिंक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं सबसे पहले वाले लिंक के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज जो है मेरे सामने जो है खुल के शो हो जाएगा। तो इस तरह का नेक्स्ट पेज जो है बिग शेयर सर्विसेज लिमिटेड की जो वेबसाइट है वो इस तरह से खुल के शो हो जाएगी। पेज को जैसे ही आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करोगे, यहाँ पर सर्वर वन, सर्वर टू और सर्वर थ्री, यानी किसी भी एक ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करके और कुछ डिटेल्स जो है आपको फिलअप करनी है और फिलअप करने के बाद आपको इजीली जो है पता चल जाएगा कि आपको आईपीओ मिला है या फिर नहीं मिला है। सभी आईपीओ जो है अलग-अलग वेबसाइट पर होते हैं, जैसे ये बिग शेयर पर हो रहा है, कोई जो है लिंक इन टाइम पर होता है, कोई के फिनटेक की वेबसाइट पर होता है, तो सभी जो है अलग-अलग वेबसाइट पर होते हैं। तो किसी भी एक, जैसे मैं यहाँ पर server one, server two, server three, तीन ऑप्शन दिए हुए, तो किसी भी एक सर्वर के ऑप्शन के ऊपर आपको जो है क्लिक कर देना है। जैसे ही हम जो है सर्वर के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज खुल के शो हो जाएगा और वहाँ पर हमारे को जो है कुछ इन्फॉर्मेशन इसमें प्रोवाइड करनी है और ईजिली पता चल जाएगा कि आईपीओ का अलॉटमेंट हुआ है या फिर आईपीओ का अलॉटमेंट नहीं हुआ है। तो जैसे ही आप करोगे इस तरह का पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। पेज को थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर देखो कई ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आपको उन ऑप्शनों को जैसे कंपनी सिलेक्शन, सिलेक्शन टाइप और कैप्चा दिया हुआ है, तो ये कैप्चा डाल के और आपको इसको सबमिट कर देना है। तो सबसे पहला ऑप्शन दिया हुआ है इसमें कंपनी सिलेक्शन, तो सेलेक्ट कंपनी, तो यहाँ पर जो है आपको देख लेना है कि उसका जो है आपकी जो कंपनी है जिसका आप चेक कर, कर रहे हैं हम, वो यहाँ पर शो हो रही है या नहीं हो रही है। तो अभी जो है आईपीओ का अलॉटमेंट आया नहीं है, जैसे IPO Allotment आ जाएगा यहाँ पर कंपनी वो शो कर देगी। सबसे पहले उसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद में सिलेक्शन टाइप, तो application number oblique C F number, beneficiary ID और पेन नंबर, यानी इन तीन तरीके से जो है हम जो है अपने आईपीओ का अलॉटमेंट स्टेटस जो है इजीली चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले जैसे बेनिफिशरी आईडी, बेनिफिशरी आईडी का ऑप्शन जैसे ही मैंने जो है सिलेक्शन किया, सिलेक्शन करते फिर सेलेक्ट टाइप में बेनिफिशरी आईडी का मतलब है कि आपका डीमेट अकाउंट के द्वारा चेक कर सकते हैं। तो फिर हमारे को सेलेक्ट करना है कि डीमेट अकाउंट नीचे जाके एनएसडीएल में है या सीडीएसएल में। सपोज करो कि आपका अगर डीमेट अकाउंट एनएसडीएल में है तो डीपीआईडी और क्लाइंट आईडी आपको फिलअप कर देनी है, यानी आपके डीमेट अकाउंट के फर्स्ट डिजिट है वो जो है डीपीआईडी में और लास्ट के डिजिट जो है क्लाइंट आईडी में फिलअप कर देना है। कैप्चा डाल जो दिया हुआ है वो फिलअप करना है और आगे का प्रोसेस कर देना है। जैसे सेलेक्ट, सेलेक्ट टाइप में सी डी एस एल मैंने सेलेक्ट किया तो आपका डीमेट अकाउंट नंबर है वो इंटर C D S L number में आपका डीमेट अकाउंट नंबर इंटर कर देना है, कैप्चा डालना है और जो है सबमिट कर देना है। तो ये तो हो गया कि हम बेनिफिशरी यानी अपने डीमेट अकाउंट के द्वारा इसको इजीली चेक कर सकते हो। अभी हमने अगर यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर दिया पेन नंबर, तो नीचे जो इंटर पेन नंबर यानी आपका जो पैन कार्ड का नंबर है वो पैन कार्ड का नंबर डालना है, कैप्चा डालना है और इसको जो है सबमिट कर देना है। ये तो हो गए दो तरीके। इसके बाद में एप्लीकेशन नंबर यानी हमने जो एप्लीकेशन यानी हमने जो आईपीओ अप्लाई किया था, तो आईपीओ अप्लाई करने के बाद हमारे पास एक मैसेज के द्वारा या ईमेल के द्वारा एक एप्लीकेशन नंबर आता है, तो वो यहाँ पर इंटर करके और हम जो है आईपीओ का अलॉटमेंट जो है इजीली चेक कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है बिग शेयर की वेबसाइट में अगर किसी आईपीओ का अलॉटमेंट हो रहा है तो इजीली चेक कर सकते हो। फिर भी कोई क्यूरी हो, नहीं समझ में आ रहा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखे। धन्यवाद, thank you.